नमस्कार पूर पीम पर आप सभी का स्वागत है दिल्ली में जेल से छूट कर वापस आने के बाद दिल्ली के पूर्व सियम और आम आदली पार्टी के सयोजक अर्विन केजरिवाल ने जब से मुक्मंतरी पत से इस्तिपा दिया है एक के बाद एक रोज धमाके कर रहे हैं बस इस बार केजरिवाल अभी खुल कर सामने आकर हमला नहीं कर रहे हैं बलकि परदे के पीछे से वो स्यासी गोटियां बिछा रहे हैं पूर्व सीम केजरिवाल ने पहला धमाका किया मुक्मंतरी पत से इस्तिपा देने का उसके बाद दूसरा धमाका मुक्मंतरी पत के लिए पहली बार की विधायक आतिशी मरलेना के नाम को आगे कर सब को चौका दिया केजरिवाल ने जब मुक्मंतरी पत से इस्तिपा दिया तो बीजेपी ने जम कर तंजवाले स्यासी तीर छोड़े लेकिन केजरिवाल ने इस बार ठाल लिया कि वो अब स्यासत की सूनी कोटरी में जाकर दिल्ली में बीजेपी के मनसूबों के पूरा नहीं होने देंगे कैसे समझातें आपको दिल्ली की होने वाली भावी सीम आतिशी मरलेना ने अपनी तरकश से आज जो स्यासी तीर छोड़ा है उसका निशाना बीजेपी के सबसे दमदार और ताकतवर मुकबंतरी यूपी के योगिया जितनात की सरकार पर लगाया आतिशी के निशाने पर सीधे यूपी के मुकबंतरी योगिया जितनात है बिजली को लेकर आतिशी ने यूपी की योगिस सरकार की आज पोल खोल कर रख दी है आदिशी ने आज बाकाइदा प्रेस कॉन्फेंस की और बिजली के बिल को लेकर पूरा कच्चा चिठा खोल कर रख दिया आदिशी ने का की भाजपा ने उत्तरप्रदेश में एक किलो वाट कनेशन के दाम सीधे 250 प्रतिशत और पाच किलो वाट कनेशन के दाम 118 प्रतिशत बढ़ा दिये हैं यह वह उत्तरप्रदेश सरकार है जिसने गर्बियों में आठ घंटे बिजली कटवते की और फिर बिजली के कनेशन के दाम बढ़ा दिये आतिशी ने आगे का कि बीजेपी का बिजली का मॉडल है लंबी बिजली कट और महेंगी बिजली इसलिए दिली के जनता के लिए बहुत जरूरी है कि वो अर्विंद के जरिवाल को दोबारा चुनकर दिली का मुक्वंतरी बनाए वरना जो इस्तिति आज हम यूपी में देख रहे हैं वही इस्तिति दिली में भी होगी जितनी बिजली की कटोती यूपी में हो रही है उतनी ही कटोती दिली में भी होगी जितना बिजली का बिल यूपी में आ रहा है उतना ही बिल दिली में भी आएगा जबकि केजरिवाल के शासम में दिल्ली वासियों को फ्री बिजली मिल रही है यहां से सस्ती बिजली किसी भी प्रदेश में नहीं आतिशे ने का कि मैं आज दिल्ली वालों से कहना चाहती हूँ कि जब फरवरी में चुनाव होंगे जब आम आधिपार्टी की सरकार बना कर अर्विन के जरिवाल को फिर से मुखमंतरी बनाए तब ही दिल्ली में 24 घंटे बिजली और सबसे सस्ती बिजली मिलेगी आने वाले चार महिने में जब तक मेरे पास मुखमंतरी के जिम्मेदारी है मैं दिल्ली की जनता की सुरक्षा करने की पूरी कोशिश करूँगी और दिल्ली को 24 घंटे बिजली मिलेगी इसकी गारंटी देती हूँ दिल्ली वासियों पर आज बिजली के बिल का बोज नहीं है दिल्ली के लोगों को बिजनी के बिल की चिंता नहीं करनी पड़ती और दिल्ली में बिजनी कड़ोती भी नहीं होती है आतिशी यही नहीं रुकी यूपी की योगी सरकार पर निशाना साज़ते वे कहा कि बीजेपी की उत्रपर्देश की योगिस सरकार ने बिजली करनेशन के दाम बढ़ा दिये पहले एक किलो वर्ट के करनेशन के लिए जहां बारा सो रुपे दिये जा जाते थे अब उसके लिए वुक्ताओं को तीन हजार रुपे देने होंगे वह पाँच किलोवाट के कनेक्शन के लिए 7,967 रुपे देने होते थे अब इसी कनेक्शन के लिए यूपी वालों को 17,365 रुपे देने होंगे यूपी के लोगों को इतनी महेंगी बिजली मिलने के बावजूद इस साल गर्मियों में उन्हें 8-8 घंटे के पावर कट जीलने पड़ रहे हैं इसलिए दिल्ली के लोगों को एक बार फिर अरविंद के जरिवाल को चुनकर मुकवंतरी बनाना है ताकि दिल्ली वाले 24 घंटे और सबसे सस्ती बिजली की सुविधा का लाव ले सके दिल्ली में 37 लाख परिवारों का बिजली बिल 0 आता है 37 लाख के परिवारों पर बिजली के बिल का भार नहीं है इनको दिल्ली में एकदम मुफ्त बिजली मिलती है तो वही 15 लाख परिवारों को बिजली आदे दाम पर मिलती है अगर इसे पीजेपी शासित अन्य राज्यों से तुलना करे तो दिल्ली में सबसे सस्ती बिजली मिलती है आदिशे ने एक आकड़ा देते हुए का की दिल्ली में 400 यूनिट बिजली का बिल 980 रुपय आता है इन आकड़ों से मतलब साफे की सबसे बहेंगी बिजली देने के मामले में एंडिया शासित महराष्ट की शिंदे सरकार पहले नमबर पर है दूसरे नमबर पर MP की मोहन यादव की सरकार है तीसरे नमबर पर UP की योगी अजतनाद सरकार है चोते नमबर पर हर्याला की सेनी सरकार है पांचवे नमबर पर गुजरात की भुपेंदर पडेल के सरकार है इन आकलों से साफ़े की बीजेपी शासत पांच सरकारों में सबसे सस्ती बिजली है तो वो है गुजरात लेकिन वहाँ भी 400 यूनिट बिजली के बिल का दाम 244 रुपे है आधिश्टे ने क्या कुछ का आई वो भी आपनी है पांच किलो वाट बिजली के कनेक्शन के दाम को भारती जनता पार्टी की उत्तर करदेश सरकार ने 118 परसेंट बढ़ा दिया है 7,967 रुपे से 17,965 रुपे कर दिया है यानी 118 परसेंट की वृद्धी एक किलो वाट के कनेक्शन के लिए 200 परसेंट की वृद्धी पांच किलो वाट के कनेक्शन के लिए 118 परसेंट की वृद्धी और ये वही भारतिय जंता पार्टी की उत्तर प्रदेश की सरकार है जिसने इस साल गर्मी के मौसम में आठ आठ घंटे के पावर कट लगाए और ये आठ आठ घंटे के पावर कट किसी दूर दराज के गाउं में नहीं लग रहे थे ये आठ घंटे के पावर कट नौइडा में लग रहे थे, गाजियाबाद में लग रहे थे, साहिबाबाद में लग रहे थे, तो भारतिय जनता पाटी का बिजली का क्या मॉडल है? भारतिय जनता पाटी का मॉडल है, लंबे लंबे पावर कट और सबसे मेहंगी बिजली, यही कारण है, कि दिल्ली वालों के लिए बहुत जरूरी है, कि वो फिर से अर्विंद केजरीवाल जी को चुन के लेके आएं, और अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मु रहेंगी बिजली, लंबे लंबे पावर कट, वो ही फिर हमें दिल्ली में भी देखने को मिलेगा। आज अर्विंद केजरीवाल जी का क्या बिजली का मॉडल है? आम आदनी पार्टी की दिल्ली सरकार का क्या बिजली का मॉडल है? अर्विंद केजरीवाल का मॉडल है चौबिस घंटे बिजली और सबसे सस्ती बिजली दिल्ली में सैसेस लाख ऐसे उपभूगता हैं, सैसेस लाख परिवार हैं जिनका बिजली का बिल जीरो आता है। पंदरा लाख ऐसे परिवार हैं जिनको बिजली के बिल आधे दाम पर मिलते हैं, जो 200 यूनिट और 400 यूनिट के बीच में इस्तमाल करते हैं। चासित सरकारों से कंपेर करेंगे तो दिल्ली में सबसे सस्ती बिजली मिलती है। आपको मुफ्त और सस्ती बिजली चाहिए या फिर बीजेपी शासित राज्यू के तरह महेंगी बिजली। अगर मुफ्त और सस्ती बिजली चाहिए तो एक बार फिर दिल्ली विधानसवा चुनाओ में सभी दिल्ली वाले आम आपनी पार्टी की सरकार और अरविन के जरिवाल को मुख्वंती बनाएं। जिससे आप सभी दिल्ली वालों की बिजली के बोच तले दमना पड़े। फिलाज दिल्ली में विधानसवा चुनाओ फरवरी में होंगे। तब तक आम आपनी पार्टी दिल्ली में फ्री और सस्ती बिजली काबिल के मुद्दे को भुना पाती है या नहीं चाने वाले विधानसवा चुनाओ में तैह होगा। इस वीडियो में तुना ही आप एक पर एक पर फॉर पियाँ।